दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे यूपी स्टाइल में chane dal ki puri. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लिया है आधा कटोरी chana dal. तो दोस्तों, फैमिली के हिसाब से आप chana dal को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये अभी फूल के दुगना हो जाएगा। तो दोस्तों, इस chana dal को हम धोकर पहले तैयार करेंगे। इसको हम बड़े बर्तन में डाल देंगे। इसे हम दो तीन पानी से अच्छे धो लेंगे। तो अच्छे से पहले पानी डाल के इसको अच्छे से रगड़ के धोएँगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे आप बजाना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने दाल को अच्छे से रगड़ कर धो लिया है। इसका पानी हम निकाल देंगे तो किसी अलग बर्तन में छान देते हैं। दोस्तों, आप जब भी dal puri बनाने के लिए भिगोएँ तो वो रात को ही भिगोए तो ज़्यादा अच्छे से फूल जाती है। तो मैंने पानी छान दिया है, अब इसमें हम दूसरा पानी डाल देंगे। तो पानी हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि दाल इससे फूल के ज़्यादा हो जाएगी, आधा कटोरी हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आप इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा डालें। अब इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे रात भर के लिए, जैसे कि बहुत ही अच्छे से फूल जाए। तो दोस्तों एक रात के बाद आप देख सकते हैं दाल कितनी ज़्यादा फूल के हो गई है। तो ये तैयार है पूड़ी बनने के लिए, मतलब अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है, फूल के सिर्फ तैयार हुई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कितनी अच्छे से फूली हुई है। तो ये देखिए। तो दोस्तों दाल इसी तरह के फूली होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों अब इसे हम साइड में रख देंगे, इसका मसाला तैयार करेंगे। तो दोस्तों मसाले में हमें चाहिए लहसुन और हरी मिर्च। दोस्तों ये दोनों थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि पूरी चटपटी ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो दोस्तों कढ़ाई में डालेंगे रिफाइंड का तेल। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा थोड़ा चटकने देंगे। जीरा जैसे चटकेगा दोस्तों उसमें डालेंगे हरी मिर्च और लहसुन जो हमने रखा था। उसके बाद दोस्तों इन सब चीज़ को लाल नहीं करना है, तुरंत इसमें डाल देंगे हम chana dal. उसके बाद गैस की आंच मीडियम रखेंगे और इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। अच्छे से मिलाने के बाद दोस्तों कुछ मसाले डालेंगे, तो इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। दोस्तों आप चाहें तो इस जगह थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, दाल लगनी नहीं चाहिए नीचे, नहीं तो स्वाद ख़राब हो जाएगा। तो हम अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसे ढक करके दो तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे। दाल अच्छे से पकी होनी चाहिए। तो अच्छे से मिला दिया है मैंने। अब इसे हम ढक देंगे तीन मिनट के लिए। गैस की आंच मीडियम ही रखेंगे। तीन मिनट हो गए दोस्तों, खोलेंगे तो एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दाल अच्छे से हो गई है दोस्तों, हल्की हल्की सी लगने भी लगी है, बस इतना ही। अब हम गैस की आंच बंद कर देंगे, इसे निकाल देंगे। ठंडा होने के बाद पीसेंगे। तो दाल अच्छे से ठंडी जैसी होगी वैसे हम इसे मिक्सी जार में डालेंगे।
तो हम एक बार में पूरा नहीं पीसेंगे थोड़ा थोड़ा करके पीसेंगे और पूरे से महीन पीसेंगे, खरदर्रा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो दोस्तों पूड़ी फट जाएगी। पानी बिल्कुल नहीं ऐड करें, अब इसे हम महीन से पीस लेंगे। तो मैंने इसको पीस लिया, खोल के दिखाती हूँ आपको। तो दोस्तों ये देखिए किस तरह के पिसा हुआ होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए। ये देखिए पूरा महीन मैंने इसको पीसा है, पानी बिल्कुल नहीं डाला है। तो अब हम इसे किसी अलग बर्तन में निकाल लेंगे। मैंने थोड़ा पहले ही दाल पीस के रखा है, उसी में पहले हम डाल देंगे इसे। दोस्तों अगर आप इस तरीके से दाल की पूड़ी बना के खाएंगे तो आप भूल जाएंगे और कोई अलग पूड़ी खाने का। तो दोस्तों मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये पूड़ी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, मुझे भी बहुत पसंद है और आप लोग को भी मुझे पता है कि पसंद बहुत ज़्यादा आएगा खाने में अगर बना के खाएंगे इस तरीके से तो। तो यहाँ पे मैंने आटा लिया था, इसे हम अच्छे से सान लेंगे, जैसे कि रोटी बनाने के लिए लगाते हैं आटा वैसे ही बिल्कुल लगाएंगे। तो आटे को दोस्तों मैंने लगा लिया है, इसे रख देंगे जैसे कि अच्छे से फूल जाए तब हम इसकी पूड़ी बनाएंगे। तो आटा फूल गया है, इतनी बड़ी हम लोई लेंगे छोटी सी, इसे पहले गोल गोल करेंगे, इस तरह से चपटा करेंगे। चपटा करने के बाद दोस्तों इसको थोड़ा सा मैं ऐसे हाथ से बड़ा करेंगे, कटोरी जैसे बनाना है हमें वैसे इसे बड़ा करेंगे। ये देखिए इतना बड़ा मैंने किया है। अब इसके बीच में हम दाल रखेंगे जो हमने पीस के रखा था। तो दोस्तों दल भरी पूड़ी है तो दाल थोड़ा ज़्यादा ही रखना, क्योंकि दल भरी पूड़ी का स्वाद दल भरी जैसी आनी चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि दल भरी पूड़ी है और बीच में दाल ही ना हो। तो इतना भी ज़्यादा नहीं डालेंगे कि बेलते वक्त ये फट जाए, तो हिसाब से ही डालेंगे। इसको अच्छे से इस तरह से बंद कर लेंगे, इसको अच्छे से इस तरह से दबाएंगे जैसे कि ये खुले ना बेलते वक्त। तो इसको इस तरह से चपटा करेंगे, हल्के हाथ से, ज़्यादा तेज़ी से नहीं दबाएंगे। अब इसे हम सूखे आटे में डालेंगे। आटा सूखा लगाने के बाद दोस्तों इस आटा जो लगा है इसे हम अच्छे से झरिया के उसके बाद इसे बेलेंगे। और बेलते वक्त एक बात का ज़रूर ध्यान रखना दोस्तों कि इसे हल्के हाथ से ही बेलना, क्योंकि ज़्यादा रगड़ के बेलेंगे तो ये फट जाएगा। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने बेल के तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते इसे सेक लेते हैं। तो यहाँ मैंने तवा पहले से रखा है, गर्म हो गया है। मीडियम आंच पे इसे हम अच्छे से पकाएंगे। तो अब एक तरफ ये हो गया है, रिफाइंड का तेल लगाएंगे, अच्छे से लगाएंगे। गैस की आंच मीडियम ही रखेंगे, नहीं तो पूड़ी क्या दोस्तों जल जाएगी। दोस्तों ये दल भरी पूड़ी लोग अलग-अलग तरीके से बनाते हैं। कोई दाल को चुरा के बनाता है तो कोई सीटी लगा के दाल जैसा पका लेता है, तो वो कैसा स्वाद आता है वो मुझे नहीं पता, पर ये इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत स्वादिष्ट आने लगेगा। क्योंकि दोस्तों मुझे भी नहीं पता था कि दाल की पूड़ी किस तरह से बनाई जाती है। ये तो मैंने अपने सासू माँ से सीखा था, जो कि वो बहुत ही अच्छा दाल की पूड़ी बनाती हैं, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो आप भी इस तरह से बनाएंगे तो आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये देखिए दोस्तों एक तरफ अच्छे से सीख गया है, इसे मैं इसे अलट पलट के दोनों तरफ अच्छे से सेक लेंगे क्योंकि कच्ची नहीं होनी चाहिए। तो हो गई है। तो ये देखिए इसे ठंडा होने के बाद आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो पूड़ी ठंडी हो गई, यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों पूड़ी में कितनी सारी दाल है और कितनी अच्छी से पकी हुई भी है। तो आप भी इसी तरह से दाल की पूड़ी बनाइए, खाइए और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आपको दल भरी पूड़ी की recipe कैसी लगी।